हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhanapandey Margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम सुनेंगे श्रावण महात्म्य में अध्याय 9, जो कि बहुत विशेष है। किस व्रत को किस प्रकार करना चाहिए, यह विशेष जानकारी आज के महात्म्य में है। तो सबसे पहले श्री गणेश जी का स्मरण करिए, उनका ध्यान करिए, तब जाकर इस कथा को हम लोग श्रवण करेंगे। तो गणेश जी का ध्यान करते हुए, और हाँ, कैलाश पर्वत पे विराजमान शिव संग पार्वती का ध्यान करिए, उसके बाद इस कथा को श्रवण करिए। ईश्वर बोले, हे शरद कुमार, इसके बाद अब मैं शुक्रवार व्रत का आख्यान कहूँगा, जिसे सुनकर संपूर्ण मनुष्य संपूर्ण आपदा से मुक्त हो जाता है। लोग इससे संबंधित एक प्राचीन इतिहास का वर्णन करते हैं। पांडव वंश में उत्पन्न एक सुशील नामक राजा था। अत्यधिक प्रयत्न करने पर भी उसे पुत्र प्राप्ति नहीं हो सकी। उसकी सर्वगुण संपन्न सुकेशी नामक भार्या थी। जब उसे संतान न हुई तो वह बड़ी चिंता में पड़ गई। तब स्त्री स्वभाव के कारण अति साहस युक्त मन वाली उसने मासिक धर्म के समय प्रत्येक महीने के वस्त्र के टुकड़ों को अपने उदर पर बांधकर उदर को बड़ा बना लिया और अपनी प्रसूति का अनुकरण करने वाली किसी अन्य गर्भिणी स्त्री को ढूंढने लगी। भावी देव योग से उसके पुरोहित की पत्नी गर्भिणी थी। तब कपट करने वाली राजा की पत्नी ने किसी प्रसव कराने वाली इस कार्य में लगा दिया। उसे एकांत में बहुत धन देकर वह रानी चली गई। उसके बाद रानी को गर्भिणी जानकर राजा ने उसका पुंसवन तथा अनवलोचन संस्कार किया। आठवां महीना होने पर सीमांतोन्नयन संस्कार में राजा अत्यंत हर्षित हुए। उसके बाद उस पुरोहित की पत्नी का प्रसव काल सुनकर वह रानी भी उसी के समान सभी प्रसव की चेष्टाएं करने लगी। पुरोहित की पत्नी चूंकि पहली बार गर्भवती थी, अतः प्रसूति कार्य के प्रति वह अनभिज्ञ थी और केवल प्रसव कराने वाली। तब उस दाई ने पुरोहित पत्नी के साथ छल करते हुए उसके नेत्रों पर पट्टी बांध दी और प्रसव के समय उसके पैदा हुए पुत्र को किसी के हाथ में रानी के पास पहुंचा दिया। इस बात को किसी को पता न चल सका। उसके बाद रानी ने उस पुत्र को लेकर यह घोषित कर दिया कि मुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है। इन सब के बाद दाई ने पुरोहित की पत्नी को आंखों से पट्टी खोल दी। दाई अपने साथ मांस का एक पिंड लाई थी और उससे वह दिखा दिया और फिर उसके सामने आश्चर्य तथा दुख प्रकट करने लगी कि यह कैसा अनिष्ट हो गया और कहने लगी कि उसने पुरोहित पत्नी से पति से इसकी शांति जरूर करवा ले। कहने लगी कि संतान नहीं हुई कोई बात नहीं, पर तुम जीवित तो हो, यह अच्छी बात है। इस पर पुरोहित पत्नी को अपने प्रसव के स्पर्श चिंतन से बहुत संदेह हुआ।
ईश्वर बोले, राजा ने पुत्र जन्म का समाचार सुनकर जात कर्म संस्कार कराया और ब्राह्मणों को हाथी, घोड़े तथा रथ आदि प्रदान किए। राजा ने कारागार में पड़े सभी कैदियों को प्रसन्नतापूर्वक और हर तरह से समस्याओं से मुक्त कर दिया। उसके बाद राजा ने सूतक के अंत में नामकर्म तथा अन्य सभी संस्कार किए। उन्होंने पुत्र का नाम प्रियव्रत रखा। हे सनत कुमार, श्रावण मास के आने पर पुरोहित की पत्नी ने शुक्रवार के दिन भक्तिपूर्वक देवी जीवंतिका का पूजन किया। दीवार पर अनेक बालकों सहित देवी जीवंतिका की मूर्ति लिखकर पुष्प तथा माला से उनकी पूजा करके गोधूम की पीठी के बनाए गए पांच दीपक उनके सम्मुख जलाए और स्वयं भी गोधूम का चूर्ण भक्षण किया। उनकी मूर्ति पर चावल फेंका और कहा, हे जीवंतिका, हे करुणामयी, जहाँ भी मेरा पुत्र विद्यमान हो आप उनकी रक्षा करना। यह प्रार्थना करके उसने कथा सुनकर यथाविधि नमस्कार किया तथा जीवंतिका की कृपा से वह बालक दीर्घायु हो गया और वे देवी उसकी माता की श्रद्धा भक्ति के कारण दिन रात उस बालक की रक्षा करने लगी। इस प्रकार कुछ समय बीतने पर राजा की मृत्यु हो गई। तब पितृभक्ति उनके पुत्र की उनकी परलौकिक क्रिया संपन्न की। इसके बाद मंत्रियों तथा पुरोहितों ने प्रियव्रत को राज्य पर अभियुक्त कर दिया। तब कुछ वर्षों तक राज्य का पालन करता हुआ तथा राज्य भोग कर वह पितरों के ऋण से मुक्ति के लिए गया जाने की तैयारी करने लगा। राज्य का भार वृद्ध मंत्रियों पर भक्तिपूर्वक सौंप पर स्वयं के राजा होने का भाव त्याग कर उसने कार्पटिक का भेष धारण किया और गया के लिए प्रस्थान किया। मार्ग में किसी कारण उसकी एक गृहस्थ के घर में निवास किया। उस समय उस गृहस्थ की पत्नी को प्रसव हुआ था। उसके पहले षष्ठी देवी ने उसके पांच पुत्रों को उत्पन्न होने से होने के पांचवें दिन मार दिया था। यह राजा भी उस पांचवें दिन ही वहां गया हुआ था। रात में राजा के सो जाने पर उस बच्चों को ले जाने के लिए षष्ठी देवी आई। जीवंतिका देवी ने उस षष्ठी देवी को यह कहकर रोका कि राजा को लांघ कर मत जाओ। तब जीवंतिका के रोकने पर वह षष्ठी जैसे आई थी वैसे ही चली गई। इस प्रकार उस गृह स्वामी ने उस बालक को पांचवें दिन जीवित रूप में प्राप्त किया। ये लोग इतने प्रभाव वाले हैं, यह देखकर उस गृहस्थ ने राजा से प्रार्थना की, हे राजन, आपका निवास आज मेरे ही घर में हो। हे प्रभु, आपकी कृपा से यह मेरा छठा पुत्र जीवित रह गया। उसके इस प्रकार प्रार्थना करने पर करुणानिधि उस राजा ने कहा कि हे, मुझे तो यह गया जाना है। तब राजा गया के लिए प्रस्थान किया। वह पिंडदान करते समय विष्णु पदवेदी पर कुछ अद्भुत घटना हुई। उस पिंड को ग्रहण करने के लिए दो हाथ निकल कर आए। तब महान विस्मययुक्त राजा संशय में पड़ गए और पुनः पिंडदान कराने वाले ब्राह्मण के कहने पर उन्होंने विष्णु पद पर पिंड रखा।
उसके बाद उन्होंने किसी ज्ञानी तथा सत्यवादी ब्राह्मण से इस विषय में पूछा। तब उस ब्राह्मण ने उनसे कहा कि ये दोनों हाथ आपके पितर के थे, इसमें संदेह हो तो घर जाकर अपनी माता से पूछ लीजिए, वह बता देंगी। तब राजा चिंतित हुए तथा दुखी और भारी मन से अनेक बातें सोचते और विचार करने लगे। वे यात्रा करके पुनः वहां गए जहां वह बालक जीवित हुआ था। उस समय भी उस स्त्री को पुत्र उत्पन्न हुआ था और वह उसका पांचवा दिन था। वह जो दूसरा पुत्र हुआ था उसे लेकर रात में वह फिर षष्ठी देवी आई और जीवंतिका के दोबारा रोके जाने पर उस षष्ठी देवी ने उनसे कहा, इसका ऐसा क्या कृत्य है अथवा इसकी क्या अथवा क्या इसकी माता तुम्हारा व्रत करती हैं जो तुम दिन रात इसकी रक्षा करती हो। तब षष्ठी देवी का यह वचन सुनकर जीवंतिका ने धीरे से मुस्कराकर इसका सारा कारण बताया। उस समय राजा शयन का बहाना बनाकर वास्तविकता जानने के लिए जाग रहा था। अतः उन्होंने जीवंतिका और षष्ठी दोनों की बात सुन ली। जीवंती ने जीवंतिका ने कहा, हे षष्ठी, श्रावण मास में शुक्रवार को इसकी माता मेरे पूजन में रत रहती है और व्रत के संपूर्ण नियमों का पालन करती है। वह सब मैं आपको बताती हूँ। वह हरे रंग का वस्त्र और कंचुकी नहीं पहनती और हाथ में उस रंग की चूड़ी भी नहीं धारण करती। वह चावल के धोने के जल को कभी नहीं लांघती, हरे पत्तों के मंडप के नीचे नहीं जाती और हरे वर्ण का होने के कारण करेले का साग भी वह नहीं खाती। यह सब वह मेरी प्रसन्नता के लिए करती हैं, अतः मैं उनके पुत्र को कभी नहीं मरने दूंगी। यह सब सुनकर राजा प्रियव्रत अपने नगर को चलने लगा। उनके देश के सभी नागरिक स्वागत के लिए आए। तब राजा ने अपनी माता से पूछा, हे माता, क्या तुम जीवंतिका देवी का व्रत करती हो? इस पर उसने कहा कि मैं इस व्रत को जानती भी नहीं हूँ। उसके बाद राजा ने गया यात्रा का समुचित फल प्राप्त करने के लिए ब्राह्मणों तथा सुवासिनी स्त्रियों को भोजन कराने की इच्छा से उन्हें निमंत्रित किया और व्रत की परीक्षा लेने के लिए सुवासिनियों को वस्त्र, कंचुकी तथा कंकड़ भेजकर कहलवाया कि आप सभी को भोजन के लिए राजभवन में आना है। तब पुरोहित की पत्नी को दूत ने कहा कि मैं हरे रंग का कोई भी वस्त्र नहीं ग्रहण करती हूँ। राजा के पास आकर दूत ने उसके द्वारा कही गई बात राजा को बता दी। तब राजा ने उसके लिए सभी रक्त वर्ण के शुभ परिधान भेजे। यह सब धारण करके वह पुरोहित पत्नी भी राजभवन में आई। राजभवन के पूर्वी द्वार पर चावलों के धोने का जल पड़ा देखकर वह वहां हरे रंग का मंडप देखकर और दूसरे द्वार से गई। राजा पुरोहित की पत्नी को प्रणाम करके इस संपूर्ण नियम का कारण पूछा। इस पर उसने इसका कारण शुक्रवार का व्रत बताया। इस व्रत को देखकर उसके दोनों स्तनों में से दूध बह निकला। दोनों वक्षस्थलों ने उस राजा को दूध की धाराओं से पूर्ण रूप से सिंचित कर दिया।
तब राजा ने विष्णुपदी पर निकले दोनों हाथ जीवंतिका तथा षष्ठी दोनों देवियों के वार्तालाप तथा पुरोहित पत्नी के स्तनों से दूध निकलने के कारण राजा को विश्वास हो गया कि मैं इसी का पुत्र हूँ। इसके बाद पालन पोषण करने वाली माता के पास जाकर के और विनम्रतापूर्वक उन्होंने कहा, हे माते, डरो मत, मेरे जन्म का वृत्तांत सत्य सत्य बता दो। यह सुनकर सुंदर केशों वाली रानी ने सब कुछ सच सच बता दिया। तब प्रसन्न होकर उन्होंने जन्म देने वाले माता पिता को नमस्कार किया और संपत्ति से वृद्धि को प्राप्त किया। वे दोनों भी परम आनंदित हुए। एक दिन राजा प्रियव्रत ने रात में देवी जीवंतिका से प्रार्थना की, हे जीवंतिका, मेरे पिता तो दो हैं, फिर गया में वे दो हाथ कैसे निकल आए थे? तभी देवी ने स्वप्न में आकर संशय का नाश करने वाला यह वाक्य कहा, हे प्रियव्रत, मैंने तुम्हें विश्वास दिलाने के लिए यह माया की थी, इसमें संदेह नहीं है। हे सनत कुमार, यह सब मैंने आपको बता दिया। श्रावण मास में शुक्रवार के दिन इस व्रत का अनुष्ठान करके मनुष्य सभी मनोरथों को प्राप्त कर लेता है। इस प्रकार श्री स्कंद पुराण के अंतर्गत ईश्वर सनत कुमार संवाद में श्रावण मास महात्म्य शुक्रवार जीवंतिका व्रत कथन नामक नौवां अध्याय संपूर्ण हुआ। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी और अच्छी लगे तो लाइक करिए, दूसरों को शेयर भी कर सकते हैं और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य करिए। धन्यवाद। हर हर महादेव।